हेलो दोस्तों, अंजना के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज हम एक बहुत सुंदर मोटिवेशनल स्टोरी जानते हैं दोस्तों। दोस्तों, ये कहानी है एक राजा की और उसके चतुर मंत्री की। दोस्तों, एक राजा और उसका बुद्धिमान मंत्री जिसको उसने सौदे का काम दे रखा था, अर्थात वित्त मंत्रालय का तो वित्त मंत्री का कार्य वो मंत्री करता था, लेकिन किसी ने राजा के कान भर दिए कि राजा साहब, ये आपका मंत्री ठीक नहीं है, ये ज़रूरत से ज़्यादा ईमानदार है और ये आपको फ़ायदा नहीं दे रहा है, इसको पद से हटाना चाहिए। तो दोस्तों, कुछ समय तो राजा ने नज़रअंदाज किया, परंतु कुछ समय के पश्चात राजा ने सोचा कि बात तो सही है, मैं इस मंत्री को ही बदल लेता हूँ। राजा ने एक बुद्धिमान लड़का मंत्री बना लिया जो राजा की परख में अच्छा निकला। नई मंत्री को पता था कि पुराने मंत्री को क्यों हटाया गया है, इसलिए उस लड़के ने सोचा कि मुझे राजा को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा देना है, इसलिए उसने पहले वाले मंत्री को हटाया है। तो अब क्या होता है दोस्तों कि नए मंत्री ने पहला सौदा किया तो उसमें राजा को बहुत फ़ायदा हुआ, राजा बहुत खुश हो गया और उसने नए मंत्री को इनाम भी दिया। तो एक बार क्या होता है दोस्तों कि उस राज्य में एक घोड़े का व्यापारी आता है, तो उस दिन वो मंत्री भी वहीं था और राजा भी वहीं था। उस व्यापारी की राजा ने बड़ी आवभगत की, उसके पास एक हज़ार घोड़े थे। तो उस व्यापारी ने कहा, राजा साहब, मैं चाहता हूँ कि ये घोड़े आपके अस्तबल की शान बढ़ाएँ, आपके अस्तबल की शान बने, इसके बदले आप मुझे अच्छा प्रॉफिट दे दीजिए। अब मंत्री ने कहा कि एक मुट्ठी चावल के बदले ये एक हज़ार घोड़े दे दो। इस पर राजा तो बहुत खुश हुआ, लेकिन व्यापारी बहुत अचंभे में रह गया। व्यापारी ने कहा, ये क्या बात हुई, एक मुट्ठी चावल के बदले में एक हज़ार घोड़े कैसे दे दूँ? तो इस पर मंत्री बोला, ठीक है, कल देखते हैं। अब व्यापारी रात को वहीं राज्य में ठहर गया और रात को सोते हुए सोचने लगा कि क्या करूँ, कल दरबार में जाऊँ, क्या करूँ। अब उस व्यापारी को किसी ने बताया कि यहाँ पर पहले एक बहुत चतुर मंत्री हुआ करते थे और ईमानदार भी थे, आप उनसे मिलिए, उनकी जगह ये नया मंत्री बना हुआ है। अब वह पुराने मंत्री के पास गया व्यापारी, तो उसने अपनी सारी बात उस पुराने मंत्री को बताई। पुराने मंत्री ने कहा कि तुम उस नए मंत्री को बढ़िया सा आज एक तोहफा दे दो और लालच में और बदले में ये कहो कि कल दरबार में ये बात समझा दो कि इस एक मुट्ठी चावल का क्या मतलब है, कि आपने ऐसा क्यों कहा, और मुझे भी कुछ अच्छा सा राजा से प्रॉफिट दिला देना।
अब व्यापारी आराम से रात को सो गया और अब अगला दिन आता है दोस्तों तो ये जो ये मंत्री होता है, ये मंत्री के पास ये व्यापारी जाता है और उसको बहुत बढ़िया सा एक तोहफा देता है और कहता है कि अगले दिन दरबार लगेगा तो आप इस एक मुट्ठी चावल का मतलब मुझे वहाँ समझा देना और राजा से बढ़िया सा तोहफा भी दे ला देना। तो अब नया मंत्री कहता है कि ठीक है। अब अगले दिन दरबार लगता है, राजा साहब भी आते हैं, सारे मंत्री महोदय भी आते हैं और वो व्यापारी भी आता है। इस पर घोड़े का व्यापारी बोलता है कि राजन, आप हम मुझे समझाइए कि एक मुट्ठी चावल का मोल क्या है, तभी सौदा होगा। अब राजा ने अपने मंत्री की तरफ़ इशारा किया कि मंत्री साहब बताओ, एक मुट्ठी चावल का क्या मतलब है। अब मंत्री ने तो व्यापारी से गिफ्ट लिया था तो मंत्री को तो व्यापारी को भी खुश करना था और राजा को तो उसने पहले ही खुश कर दिया था। तो उसने बड़ी खुशी से कहा कि राजा साहब सुनिए, हमारे राज्य में ये सारा राज भव्य, ये सारा राजपद प्रतिष्ठा सब एक मुट्ठी चावल है। वहीं लोग हंसने लगे कि कैसा मूर्ख मंत्री बनाया है राजा साहब आपने, हमारे राज्य का मोल केवल एक मुट्ठी चावल, जिसको हम इतनी अपनी माँ से भी ज़्यादा बढ़कर इस राज्य को से प्यार करते हैं, हमने इसके लिए ज़िंदगी भर कुर्बानी दी है, इसका मोल केवल एक मुट्ठी चावल। राजा ने तुरंत लड़के को, उस नए मंत्री को पद से हटा दिया और पुराने मंत्री को जो वहीं दरबार पे था उसको ही दोबारा मंत्री बना लिया। दोस्तों, सबको खुश करने के चक्कर में वो नया मंत्री अपनी प्रतिष्ठा से भी गया और खुद भी शर्म से उसकी सर झुक गया। तो ये तो थी, थी दोस्तों कहानी। हम भी कभी-कभी सबको खुश करने के चक्कर में अपना ही घाटा कर बैठते हैं। दोस्तों, वो कहते हैं ना कि दुनिया तो ऊपर वाले से भी दुखी है, तो हम तो इंसान हैं, हम अपने आप को, हमें खुशी अपने आप अपने अंदर ही ढूंढनी चाहिए, हम सबको खुश नहीं रख सकते। तो इसलिए सबको खुश करने के चक्कर में कहीं अपनी ज़िंदगी बर्बाद ना करें। तो thank you, ये थी आज की हमारी मोटिवेशन स्टोरी। आशा करती हूँ आप सबको पसंद आई होगी। Please subscribe my channel. Thank you.